स्वागत है दोस्तों आपका हमारे इस YouTube channel confusion 9.2.11 में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे BPSC TRE 3 9 tenth maths का क्या कट ऑफ रहेगी, और मैंने जो प्रीवियस वीडियो मैंने कट ऑफ का डाला है उसमें बहुत सारे छात्र जो कमेंट्स कर रहे हैं कि सर आप ये किस आधार पर ये मार्क्स बता रहे हैं कि इतना ही मार्क्स इस कैटेगरी में जाने वाली है। तो उससे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि जो मैंने मैथ्स और साइंस का जो मैंने कट ऑफ बताया था रिजल्ट आने से पहले और एग्जैक्ट एकदम वही कट ऑफ किया, तो उसको मैंने पहले कैसे आइडेंटिफाई किया था उस, उस मार्क्स को कि इस कैटेगरी में इतना ही मार्क्स जाएगा मैथ्स साइंस में, और वो 100% मैच किया है, ठीक है, ईबीसी और अनरिजर्व के लिए, ठीक। तो वो पहले कैसे आइडेंटिफाई किया मैथ्स साइंस का, तब आपको हमारा मैथ्स का कट ऑफ समझ में आएगा कि अच्छा मैथ्स में भी कैसे इतना कट ऑफ जा सकता है, <coughs> ठीक है। तो एक एक करके हम लोग देखते हैं। पहले सबसे पहले शुरू से आइए, मैथ्स साइंस में देखिए हमने कैसे किया था, ठीक है। अब आइए मैथ्स साइंस का पहले देख लेते हैं, उसके बाद नाइन टेंथ मैथ्स का कट ऑफ देखेंगे कि इसी आधार पे मैथ्स का कैसे कट ऑफ हम इस डाटा पे डिपेंड करता है कि ये जो हमारे पास डाटा आया उस पर कैसे जाएगा। देखिए अब जैसे हमने पोल करवाया था BPSC TRE 3 6 to 8 maths science के लिए बीसी कैटेगरी वाले बताएं उनका 120 में कितना मार्क्स आ रहा है, <coughs> तो ये मेल के लिए ही था, ठीक है। तो मेल के लिए ही ज़्यादातर मतलब प्रॉब्लम होता है आइडेंटिफाई करना। और यहाँ पे देखिए अनरिजर्व का है, मैंने BPSC TRE 3 6 to 8 math science unreserved का कट ऑफ उनका 120 में कितना मार्क्स आ रहा है, ये सारा कुछ ईबीसी वगैरह का सारा कुछ था। तो देखिए इसको मैंने कैसे आइडेंटिफाई किया, तो सबसे पहले हम अनरिजर्व का दिखा देते हैं, मतलब एक दो कैटेगरी का कि कैसे आइडेंटिफाई किए। तो मैंने पहला पोल करवाया था अनरिजर्व कैटेगरी में ए एट्टी टू टू एट्टी फाइव, तो यहाँ पे थर्टी थर्टी थ्री परसेंट लोग यहाँ पे वोट किए हैं, ठीक है, एटी टू टू एट्टी फाइव, तो यहाँ पे ये थर्टी थ्री परसेंट किए हैं। उसके बाद एट्टी सिक्स में टेन परसेंट किए थे, एट्टी सेवन नाइन्टी में फिफ्टीन परसेंट और नाइन्टी प्लस में किए थे बयालीस फोर्टी टू परसेंट, ठीक है। तो यहाँ पे जो नाइन्टी प्लस में आया फोर्टी टू परसेंट, अगर किसी भी जो मार्क्स था मेरा उसमें अगर फोर्टी से परसेंट से एग्जैक्ट अगर बयालीस परसेंट से ज़्यादा हो रहा है तो वो वाला सेक्शन में हम चले गए थे। तो यहाँ पे फोर्टी टू से ज़्यादा हो रहा है प्लस, तो नाइन्टी प्लस, यानी कि ये जो है नाइन्टी प्लस में आपका एक या दो नंबर बढ़ सकता था, इसीलिए मैंने इसमें नाइन्टी टू कट ऑफ रखा था, ठीक है, क्योंकि एक एक नंबर पे बहुत सारे छात्रों का कंसंट्रेशन आ जाता है, लेकिन जब एक दो नंबर, क्योंकि ये नब्बे प्लस मैक्सिमम नंबर हो गया था, मैंने क्वेश्चन का भी रिव्यू किया था और मैंने देखा था कि हाँ अगर मैक्सिमम किसी बच्चे का आ रहा होगा तो नाइन्टी टू से नाइन्टी फोर के बीच में आ रहा होगा, तो उस रेंज पे वो टॉपर का मार्क्स हो जाता है, न कि एवरेज स्टूडेंट का।
तो इस वजह से मैंने इसका 92 रखा था। अब उसी में आइए मैंने ईबीसी का <coughs> ईबीसी में मैंने एकदम एग्जैक्ट कैसे आइडेंटिफाई किया था, ठीक है। अब देखिए मैंने बोला कि बयालीस परसेंट से ज़्यादा, तो इस कैटेगरी में अगर हम बात करें 89 टू 90 परसेंट, 90 प्लस, तो इसमें 35 ही परसेंट हो गया। अगर हम इस सेक्शन में जाए तो यहाँ पे 11 परसेंट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका 45 परसेंट, मतलब 45 परसेंट से ज़्यादा हो रहा है, 46 परसेंट हो रहा है। लेकिन यहाँ पे हम जब देख रहे हैं कि हमारा 81 टू 85 पे मैक्सिमम कंसंट्रेशन यहीं पे पहुँच गया है। तो अगर हम यहाँ पे 90 प्लस वाले में कुछ बच्चे अगर चले जाते हैं जनरल में, तो फिर मेरे पास सीधे यहीं पे बच जाता है इसी सेक्शन में 81 टू 85 में। <coughs> तो चूंकि यहाँ पे कंसंट्रेशन ज़्यादा मिल रहा है तो इसका जो मैक्सिमम लिमिट है, इसलिए इसका वहीं पे ज़्यादा सबसे नंबर स्टूडेंट वहीं पे फाइट कर रहे होंगे ईबीसी कैटेगरी का। इस वजह से मैंने इसका 85 कट ऑफ बताया था अपने प्रीवियस सेक्शन में, ठीक है। तो इसी तरह से कुछ अंदाज़ा, कुछ क्वेश्चन का लेवल देख लिए तो एक रेंज हम पकड़ लिए कि हाँ मैक्सिमम जो है वो 94 तक जा सकता है और मिनिमम जो लाएंगे, एवरेज जो स्टूडेंट ला रहे होंगे वो 85 टू 90 के बीच में ला रहे होंगे। यही वजह है कि हमने इसी रेंज को पकड़ा कि अगर ईबीसी का 85 जाएगा तो एक दो नंबर बढ़ा दीजिए ईडब्ल्यूएस के लिए, फिर एक दो नंबर बढ़ा लीजिए बीसी के लिए, फिर एक दो नंबर बढ़ा लीजिए आप जनरल के लिए। तो इसी तरह से यहाँ पे आइडेंटिफाई हो गया। <coughs> अब उम्मीद करते हैं कि ये समझ गए होंगे हमने कैसे बताया था। अब आइए मैथ्स में कट ऑफ। तो मैथ्स का हम लोग यहाँ पे एक एक कैटेगरी का कट ऑफ देख लेते हैं कि कैसे हम लोग कट ऑफ यहाँ पे बताए थे। चलिए सबसे पहले बीसी कैटेगरी में आते हैं कि बीसी कैटेगरी में देखिए यहाँ पे नाइन टेंथ मैथ्स का कट ऑफ है कि बीसी कैटेगरी में 120 में अपना मार्क्स बताना है, यानी कि जो डिलीटेड मार्क्स है उसको ऐड करके बताना है। अब यहाँ पे एक चीज़ आप देख रहे होंगे, <coughs> सॉरी, यहाँ पे देखिए आप बीसी कैटेगरी में 93 से 98 में कितना कंसंट्रेशन मिल रहा है, 46% मिल रहा है, ठीक है, 46% यहाँ पे मिल रहा है। अगर ये 50 से प्लस होता यानी 53 प्लस होता तो इसका जो मैक्सिमम रेंज था 98, यही इसका बीसी कैटेगरी का कट ऑफ चला जाता। लेकिन चूंकि 50 से कम है यानी कि इससे एक नंबर आपका ज़्यादा जा सकता है, 99 जा सकता है, क्योंकि देखिए 103 में यहाँ पे 25% है, 101 दो में यहाँ पे देखिए 20% है। तो इसका जो कट ऑफ जाएगा एकदम लिख कर ले लीजिए कि इसका बीसी कैटेगरी का आपका 99 नंबर कट ऑफ यहाँ पे जाएगा, ठीक है। ये कंफर्म हो गया है कि बीसी कैटेगरी का यहाँ पे कट ऑफ 99 नंबर जाएगा। <coughs> अगर ये यहाँ पे अगर ये वाला सेक्शन में अगर 53% लोग वोट करते तो यहाँ पे 98 कट ऑफ रहता। और कितने लोग वोट किए वो भी देख लीजिए, यहाँ पे 259 लोग केवल और केवल बीसी कैटेगरी के हैं। अगर ओवरऑल बात करें तो हम 1000 स्टूडेंट का डाटा है सभी कैटेगरी के मिला करके, तो 1000 का डाटा जो है बहुत ही ज़्यादा होता है। तो ये बीसी कैटेगरी का पता चल गया कि 99 नंबर आएगा।
आ, आपका मेल के लिए। अब आइए यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी का मैथ्स का कट ऑफ कैसे आइडेंटिफाई किए हम, तो यहाँ पे देखिए मैथ्स का जो कट ऑफ है यहाँ पे देखिए 94 टू 98 41% आ गया, तो इसका कट ऑफ इससे ज़्यादा जाएगा। अब देखिए 99, यहाँ पे देखिए आप अगर ये दोनों को अगर जोड़ देते हैं, ये दोनों को अगर एक सौ एक, एक सौ, एक सौ, एक सौ एक से एक सौ तीन, एक सौ चार प्लस को अगर जोड़ दें तो 104 प्लस में 26% है, यानी कि इसका जो कट ऑफ होगा 104 से कम ही होगा अनरिजर्व कैटेगरी का, ठीक है, अनरिजर्व कैटेगरी का 104 से कम ही होगा। अब बहुत लोग कहना है सर रोस्टर में सीट कम हो जाएगा तो कट ऑफ भाग जाएगा, तो रोस्टर में नाइन टेंथ वाले में जो रोस्टर में है उसमें कम सीट होने की संभावना है, मतलब ज़्यादा सीट इसमें कम नहीं होगा, ठीक है, लगभग जितना सीट है उससे पा-, पाँच पचास सीट कम हो सकता है, ज़्यादा कम इसमें नहीं होगा। इस वजह से यहाँ 26% है, ठीक है, तो 26 जब परसेंट आ गया यहाँ पे, तो यहाँ तो पता चल गया कि ठीक है 104 नहीं जाएगा, 101 और 103 में जाएगा, क्योंकि अगर इसको हम जोड़ दें 26 26 तो यहाँ पे कितना हो जाएगा 53% हो जाएगा, ठीक है, तो 53% हो जा रहा है, तो 53% इसमें जाने पे हो रहा है इस रेंज में, तो 101 से 103 के रेंज में, तो हम यहाँ पे इसका मैक्सिमम वाला जो 103 नंबर कट ऑफ है यही जाने की संभावना है, क्योंकि जब 103 पे आएंगे तो इसमें आपका बीसी कैटेगरी भी आ जाएंगे और ई, ई डब्ल्यू एस के कैटेगरी के बच्चे भी आ जाएंगे, जनरल के तो आएंगे ही, और बीसी कैटेगरी के भी 103 में कंसंट्रेशन आके बढ़ा देंगे, तो इसलिए इसका मैक्सिमम लेवल जाएगा। इस वजह से मैंने जनरल का कट ऑफ मैथ्स में 103 रखा है, ठीक। अब आइए देख लेते हैं <coughs> मैथ साइंस हो गया आपका, हाँ मैथ साइंस, अब देखते हैं ई बी, ई बी सी कैटेगरी में, मैथ्स का ई बी सी कैटेगरी में देखिए कितना जा रहा जाएगा कट ऑफ। अब यहाँ पे देखिए ई बी सी वाले में क्या है, यहाँ पे एक चीज़ आप लोग गौर कीजिएगा, ये नाइन टेंथ ई बी सी कैटेगरी का BPSC tre 3 का कट ऑफ हम कैसे आइडेंटिफाई कर रहे हैं वो देखिएगा आप लोग। तो यहाँ पे देखिए एक चीज़ आप लोग यहाँ पे गौर कीजिएगा, <coughs> तो 94 टू 97 में मैक्सिमम कंसंट्रेशन यहाँ पे 47% है, ठीक, और 98 में अगर हम आ रहे हैं, 98 में अगर हम आ रहे हैं तो यहाँ पे 9% और जोड़ा जा रहा है। तो अगर ये दोनों को हम ऐड कर देते हैं तो मेरे पास कितने परसेंट बन रहे हैं वो हम लोग सबसे पहले देखते हैं। तो यहाँ पे हो गया सिक्स फिफ्टी सिक्स परसेंट यहाँ पे बन रहा है, यानी कि इसका जो कट ऑफ है 56% यानी 53 से ज़्यादा आ गया मेरे पास इस कैटेगरी में, इसको लगाने के बाद आ रहा है। तो यहाँ पे हमारा 98 मार्क्स यहाँ पे कट ऑफ जा सकती है, 98 मार्क्स किसका, ईबीसी का कट ऑफ जा सकता है।
<coughs> और यहाँ पे याद रखिएगा कैटेगरी में बहुत कम वेरिएशन देखने को मिलेगा आपको। तो यहाँ पे हमने आइडेंटिफाई किया। अब यहाँ पे देखिए अगर हम बात करें हंड्रेड प्लस का, तो हंड्रेड प्लस कितने लोग हैं ईबीसी कैटेगरी में? हंड्रेड प्लस यहाँ पे उनचालीस परसेंट लोग दिखा रहे हैं हंड्रेड प्लस, यानी कि ये चालीस से कम परसेंट है। और इसमें हम दो से पाँच परसेंट हम नेगलेक्ट करके चलते हैं कि फॉल्स लोग जो है वोटिंग करते हैं। यहाँ पे 122 वोट जो है केवल ईबीसी कैटेगरी का है। <coughs> तो हमने पहले ही बोला कि जिस ग्रुप में अगर 53 जोड़ के आ जाता है तो वहीं पे से हम कट ऑफ लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा 98 मार्क्स जो है ईबीसी कैटेगरी का जा रहा है। अगर उसी का हम बात करें ईडब्ल्यूएस का, तो ईडब्ल्यूएस का भी बराबर ही रहने की संभावना यहाँ पे दिख रही है, वो बीसी के बराबर, यानी कि 99 बीसी और ईडब्ल्यूएस भी आपका 99 जाने की संभावना यहाँ पे लग रही है। ईडब्ल्यूएस बीसी की कट ऑफ लगभग यहाँ पे एक्यूरेट एकदम बराबर जाने की उम्मीद है। ये कट ऑफ आप लोग समझ गए होंगे कि किस एनालिसिस पे मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था। अगर सारे कैटेगरी का कट ऑफ देखना है तो वो कैटेगरी मैंने अपने चैनल पे अपलोड कर दिया हूँ। आप हमारे वीडियो सेक्शन में जा करके यहाँ पे हमारे वीडियो सेक्शन में चले जाइएगा और वीडियो सेक्शन में जैसे ही जाइएगा तो नीचे बहुत सारे वीडियो जो है वो आ जाएगा और आप लोग वहाँ पे वो जाके वीडियो देख सकते हैं। ठीक है, उस वीडियो में कट ऑफ सारे कैटेगरी का बता चुका हूँ nine tenth maths BPSC TRE 3 के लिए, तो आप लोग उस कैटेगरी को देख लें। और अब कंफ्यूजन आप लोग का दूर हो गया होगा कि मैंने six to eight maths science का कैसे कट ऑफ एग्जैक्ट आइडेंटिफाई किया था, उसी आधार पे मैंने नाइन टेंथ मैथ्स का जो है वो कट ऑफ बताया हूँ। और उम्मीद करते हैं कि आप जब कट ऑफ रिजल्ट आएगा तो आप हमारे कट ऑफ को फिर से एक बार एक्यूरेट पाएंगे। तो सारा कुछ वीडियो, सारा वीडियो जो है वो मेरे चैनल पे अवेलेबल है, मैंने कोई भी अभी डिलीट नहीं किया हूँ। बहुत सारे छात्र जब six to eight math science का जब कट ऑफ मैंने बताया था तो बहुत सारे छात्र जो थे वो गाली दे रहे थे कि सर आप इतना हाई कट ऑफ क्यों बता रहे हैं, सेटिंग वगैरह ज़्यादा नहीं, बच्चों का आया है इसलिए मैंने बताया हूँ। और सही बात है कि मतलब एग्ज़ाम बहुत देते हैं लेकिन सारे एग्ज़ाम बहुत सारे छात्रों से रिजल्ट नहीं प्रभावित होता है, कुछ ही जो टॉप के स्टूडेंट होते हैं उन्हीं से रिजल्ट बनता है। तो इसलिए हम लोग जब भी काउंट करते हैं तो ऊपर से टॉप स्टूडेंट को ही लेकर के काउंट करते हैं और जिनका एवरेज मार्क्स आता है वो नेगलेक्ट हो जाते हैं। ठीक है, तो यही वजह है कट ऑफ ज़्यादा जाने का। और उम्मीद रखिए नाइन टेंथ मैथ्स का कट ऑफ ज़्यादा जाएगी। ठीक है, इस बार ज़्यादा पूरी तरह से पिछले बार टी आर ई 2 से इस बार बहुत ज़्यादा नंबर जाने की उम्मीद है। मतलब कहने का मतलब है कि पिछले बार की तुलना से 10 नंबर हर कैटेगरी में ज़्यादा जा सकती है। तो ये चीज़ वजह है। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।